नमस्कार बच्चों, ये हम आज कर रहे हैं जूझ पाठ का पार्ट टू MCQ। पार्ट वन मैंने ऑलरेडी बना के पब्लिश कर दिया है। आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अगर लगा होगा तो आपने लाइक भी किया होगा और दोस्तों के साथ शेयर भी किया होगा, क्योंकि आपके लाइक्स और मेरे जो सब्सक्राइबर काउंट है वही मेरी मोटिवेशन है इस चैनल के ऊपर काम करने की। मैं कोशिश करता हूँ मैं एक नॉर्मल अपनी जॉब के अलावा इसमें समय दे सकूं और रोज़ कम से कम चार या पांच वीडियो बना के दे सकूं, जिससे कि आप लोगों को पढ़ाई करने में वो हेल्प कर सकें। शुरू करते हैं पार्ट टू। लेखक ने पाठशाला में शरारती लड़के को क्या नाम दिया था? घमंडी, गुंडा, नालायक या आवारा? तो बच्चों, लेखक ने पाठशाला में शरारती लड़का जो कि चौहान था उसको नाम दिया था गुंडा। लेखक पाठशाला में कैसी पोशाक पहनकर गया था? मट मैली हुई धोती और गमछा, या मट मैली हुई धोती और गमछा दोनों, या इनमें से कोई नहीं? तो बच्चों इसका जवाब है क और ख दोनों। ये क है, ये ख है, तो ये शायद गलती से लेफ्ट राइट हो गए हैं। तो आज का जवाब है क और ख दोनों। लेखक की मां के अनुसार बरहेला सुअर की तरह कौन गुर्राता है? दत्ताजी, चौहान, पिताजी या मास्टर जी? तो लेखक की मां के अनुसार बरहेला सुअर की तरह उसके पिताजी गुर्राते हैं। पाठशाला में लेखक की गली के कितने बच्चे थे? तीन बच्चे थे, दो बच्चे थे, पांच बच्चे थे या चार बच्चे थे? तो बच्चों आपको ये याद रखना पड़ेगा, पाठशाला में लेखक की गली के दो बच्चे थे। पाठशाला में मंत्री मास्टर क्या पढ़ाते थे? मराठी विषय, गणित विषय, अंग्रेजी विषय या हिंदी विषय? तो बच्चों इसका जवाब है पाठशाला में मंत्री मास्टर गणित विषय पढ़ाते थे। मैं सवेरे शाम खेतों पर आता रहूंगा ना, प्रस्तुत वाक्य किसने कहे थे? दत्ताजी ने, चौहान ने, आनंदा ने या पिताजी ने? तो बच्चों ये ये जो वाक्य है ये आनंदा ने कहे थे। गमछे शब्द का क्या अर्थ है? कुर्ता, पतले कपड़े का तौलिया, धोती या पैजामा? तो बच्चों जो गमछा होता है, ये आपने देखा होगा ना, पतला सा तौलिया होता है जो कई लोग सर पे भी बांध लेते हैं, उसको कहते हैं। तो गमछे शब्द का अर्थ है पतले कपड़े का तौलिया। वसंत पाटिल कैसे स्वभाव का व्यक्ति था? चंचल, क्रोधित, मनमौजी या शांत? तो बच्चों जो वसंत पाटिल है वो क्लास का मॉनिटर भी था। ये मैंने आपको पीछे एक एमसीक्यू आया था, उसमें पूछा गया था कि मॉनिटर कौन था, और वसंत पाटिल का जो स्वभाव था वो एक शांत स्वभाव था। तो इसका जवाब है शांत स्वभाव का व्यक्ति था।
लेखक का अकेलापन कैसे गायब हो गया था? खेलने से, खेत में काम करने से, नाचने से या कविताएं गाने से? तो बच्चों इसका जवाब है लेखक का अकेलापन कविताएं गाने से गायब हो गया था। लेखक ने अपनी किताबों पर किसके कवर चढ़ाए थे? खाकी कागज के, रंगीन कागज के, प्लास्टिक के या अखबारी कागज के? और बच्चों इसका जवाब है लेखक ने अपनी किताबों पर अखबारी कागज के कवर चढ़ाए थे। इसका मतलब है जैसे न्यूज़पेपर हमारे घर पे आता है, अखबार आता है, उसको पढ़ने के बाद हम या तो रद्दी में दे देते हैं या फेंक देते हैं, तो वो उन्हीं कागज़ों को रीयूज करके किताबों पे कवर चढ़ाते थे। निभा शब्द का क्या अर्थ है? विवाह, निभाना, विवाह और निभाना दोनों या इनमें से कोई नहीं? तो बच्चों निभा शब्द का जो अर्थ होता है निभाना। भैंस चराते चराते लेखक किस पर तुकबंदी करने लगा था? फसलों पर, जंगली फूलों पर, सूरज पर या क और ख दोनों, यानी कि फसलों और जंगली फूलों दोनों पर। तो बच्चों ध्यान रखना, क इसमें फसलों है और जंगली फूल ख है और सूरज नहीं है। तो भैंस चराते चराते लेखक फसलों पर और जंगली फूलों दोनों पर तुकबंदी करने लगा था, तो क और ख। पाठशाला में मास्टर जी कथा नायक को क्या कहकर पुकारते थे पुकारते थे? घनश्याम, आनंदा, अमित या चौहान? वो आनंदा कहकर पुकारते थे। कवि का नाम आनंदा किसने रखा था? मास्टर जी ने, दादाजी ने, माँ जी ने या दत्ता जी ने? बच्चों इसका जवाब है मास्टर जी ने। मास्टर जी ने कवि का नाम आनंदा रखा। मास्टर जी ने किस पौधे की बेल पर कविता लिखी थी? मालती के बेल पर, अमर बेल पर या मालती और अमर बेल दोनों पर या इन सभी पर? तो बच्चों इसका जवाब है मालती की बेल पर। पढ़ने लिखने से मनुष्य में किस प्रकार का विकास होता है? सर्वांगीण विकास, धार्मिक विकास, आर्थिक विकास या सामाजिक विकास? और बच्चों इसका जवाब है पढ़ने लिखने से मनुष्य में सर्वांगीण विकास होता है, यानी कि पूरी तरीके से विकास। और बच्चों ये लास्ट MCQ question है पार्ट टू का और इस चैप्टर का। आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। मैं और आने वाले टाइम पे बाकी चैनल चैप्टर्स के भी एमसीक्यूज इसी तरीके से अपलोड करूंगा और बाद में उन सब की समरी भी बना के अपलोड करूंगा। आखिरी MCQ, आनंदा को चोंच मारकर कौन घायल कर रहा था? कोयल के बच्चे, कौवे के बच्चे, पाठशाला के बच्चे या चिड़िया के बच्चे? और बच्चों इसका जवाब है पाठशाला के बच्चे। Thank you for watching, bye bye.